हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल wah simple में। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के रिगार्डिंग कुछ महत्वपूर्ण और लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रहा है, तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले आपको बता दें, अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिए यार, वहां पर आप हमसे बातें कर सकते हो। तो अपडेट जो निकल कर आ रहा है, आपको बता दें, राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री राम सूरत कुमार ने कहा है कि राज्य में अमीनों और राजस्व कर्मियों की कमी अगले छः महीने में दूर हो जाएगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, जो बिहार के राजस्व कर्मी हैं, राजस्व कर्मचारी हैं या फिर अमीन हैं, इनकी बहुत कमी है। आप दाखिल खारिज के लिए देते हैं, मामला सालों साल आपका जो है पेंडिंग पड़ा रहता है। कारण कह दिया जाता है कि कर्मचारी की कमी है या फिर जो अभी Online अपडेट का कार्य चल रहा है, जिसके माध्यम से जितने भी डेटा हैं उन सबको जो है स्टोर कर लेना है, ठीक है, डाटा एंट्री का काम करना है ताकि जो भी Online वहाँ पर जो रैयतधारी हैं उनका Online वहाँ पर चढ़ा दिया जा सके, ताकि वो पता कर सके अपना कि उनका ज़मीन कितना है, रकबा कितना है, टोटल एक ही क्लिक में वो पता कर सके, ठीक है। तो अभी बहुत सारे ऐसे हमारे समाज में लोग हैं जिनका कि अभी तक नेट पर अपलोड नहीं किया गया है और उनका अभी तक रकबा ज़ीरो दिखा रहा है। कारण यही बताया जाता है कि जो राजस्व कर्मी है उनकी कमी है, इस वजह से अपलोड नहीं किया गया है। तो ये कमी जो है छः महीने के अंदर अब दूर होने वाली है। आगे आपको बता दें, सोलह सौ सड़सठ अमीनों की बहाली की अधियाचना बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद को भेजी जा चुकी है। तीन माह के अंदर अमीनों की बहाली हो जाएगी, जबकि तीन हजार सॉरी चार हजार तीन सौ तिरपन राजस्व कर्मचारियों की बहाली छः महीने में हो जाएगी। इस तरह छः महीने में छः हज़ार बीस राजस्व कर्मियों की बहाली हो जाएगी। तो ये एक अच्छा अपडेट है। लेट कुबेर यहाँ पर जो अपडेट निकल कर आ रहा है वो आप सभी के लिए, हमारे लिए, सबके लिए अच्छा है कि जो अब कार्य है वो प्रगति पर होगा और ज़्यादा पहले के मुताबिक फास्ट होगा। आपको बता दें, मंत्री ने गुरुवार को विधानसभा में विभाग के आय व्यय पर हुए वाद विवाद के बाद सरकार की ओर से उत्तर दे रहे थे। उनके जवाब के बाद बारह सौ इकसठ करोड़ तिहत्तर लाख का विभाग का बजट पारित हो गया। इससे पहले श्री कुमार ने कहा कि कोविड के दौरान दो सौ पंद्रह special survey assistants, settlement officer तीन सौ उनचालीस, विशेष सर्वे क्लर्क तीन सौ उन्नीस, विशेष सर्वे कानूनगो व ग्यारह सौ अठहत्तर स्पेशल सर्वे अमीन के पद पर संविदा आधारित नियुक्ति की गई है। अब तक लगभग इक्यानवे दशमलव छः लाख जमाबंदियों की त्रुटियों को सुधारा गया है। जैसा कि आपको हमने पहले ही बताया, जो जमाबंदी है उसमें काफ़ी ज़्यादा त्रुटि है, लेकिन धीरे-धीरे इसमें सुधार आ रहा है, लोग सुधार करवा रहे हैं। इस पर हमने एक और वीडियो आपको बनाकर दे दिया है जिसमें मैंने आपको बताया है कि आप जमाबंदी में कैसे सुधार करवा सकते हैं, और ये एक बहुत ही मस्त दस्तावेज है, ठीक है। जब आप ज़मीन किसी से परचेज करते हैं और उसके बाद जब दाखिल खारिज करवाते हैं तो आपके नाम से जमाबंदी यानी करेक्शन स्लिप जो कटता है उसमें सुधार होना अति आवश्यक है, तभी जाकर जो है फ्यूचर में आपको भविष्य में दिक्कत नहीं होगा।
आगे आपको बता दें, दाखिल खारिज की प्रक्रिया Online होने से वित्तीय वर्ष 2019-20 में लगभग 21 लाख आवेदन प्राप्त हुए हैं। इसके पहले मात्र 13 लाख आवेदन ही मिलते थे। अब तक पचास लाख उनसठ हज़ार एक सौ अट्ठाईस आवेदन प्राप्त हुए हैं। इनमें से सैंतीस लाख संतावन हज़ार तीन सौ आवेदनों का निपटारा किया गया, जो अठहत्तर दशमलव सैंतीस फीसदी हैं। विपक्षी सदस्यों के वॉकआउट के बीच मंत्री ने कहा कि भूमि स्वामित्व प्रमाण पत्र के एक रूपता लाने के लिए मानक प्रारूप तय किया गया है। अंचल स्तर पर यह प्रमाण पत्र देने की नई परिपाटी शुरू की जा रही है। 2 मार्च तक निन्यानवे हज़ार दो सौ चौंसठ आवेदन में से इक्यानवे हज़ार नौ सौ इक्यासी का निपटारा कर लिया गया है। तो धीरे धीरे अब इसमें जो है सुधार आ रहा है। सभी नक्शा डिजिटाइज हो चुका है, जैसा कि हमने आपको पहले से बना बता दिया था। जो नक्शा है ज़मीन का, आपके मकान का, प्लॉट का, वो डिजिटाइज हो चुका है। नक्शा कहाँ मिलेगा उस पर भी हमने आपको वीडियो बनाकर बता दिया है। तो डेढ़ सौ रुपये देकर दिल्ली, मुंबई सहित राज्य के 40 स्थानों पर डिजिटाइज नक्शा लिया जा सकता है। ठीक है, तो अगर आप ज़मीन का नक्शा लेना चाहते हैं तो उस वीडियो को जाकर देख लीजिए कि कहाँ आपको जो है ज़मीन का नक्शा मिलेगा। दिल्ली में भी मिलेगा और पटना में कहाँ पर मिलेगा उसके रिगार्डिंग भी हमने वीडियो बना दिया है, तो उस वीडियो को जाकर देख लीजिए। तो ये छोटा सा अपडेट आपको देना था। I hope, आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और आपसे आग्रह करेंगे कि मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना पर एक हमने डेडिकेटेड पूरा फुल वीडियो बना दिया है, उस पर अपलोड भी कर दिया अपने चैनल पर, तो जाकर उस वीडियो को भी देख लीजिए। यहाँ ऊपर आई बटन में आपको दिख रहा होगा, जिसमें हमने आपको बताया है कि ज़ीरो वर्ष से स्नातक तक पास जो ग्रेजुएट यानी छात्र हैं उनको बिहार सरकार की तरफ से कितना राशि मिलता है। ठीक है, क्योंकि हमारे समाज में ऐसा माहौल हो चुका है, ऐसे लोग की थिंकिंग हो चुकी है कि यहाँ पर अगर बेटी का जन्म होता है, बेटी पैदा होती है, तो उनके घर में मानो शामत आ जाती है। ऐसा लगता है कि बेटी नहीं, उसके घर में कितना बड़ा बोझ आ गया। पिता को टेंशन हो जाता है उसका दहेज का, जो समाज में, सोसाइटी में जो आजकल चल रहा है, दहेज का चिंता हो जाता है, उसकी पढ़ाई लिखाई की चिंता हो जाती है। ये चिंता हो जाती है पिता को कि हमें कमा कर देगा कौन, हम तो खुद अकेले कमा रहे हैं और एक बेटी भी अलग से आ गई। तो ये चिंता आपको अब करने की ज़रूरत नहीं है। बिहार सरकार आपको कितना पैसा दे रही है आप जानकर दंग रह जाओगे। बेटी को पढ़ाने के लिए, बेटी को बढ़ाने के लिए और बेटी का शादी तक करने के लिए। ठीक है, तो उस वीडियो को जाकर देख लीजिए। आशा करते हैं, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में फ्रेश टॉपिक के साथ। तब तक के लिए विदा दीजिए, गुड बाय एंड टेक केयर।